ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल DharmSadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे। दोस्तों, मोहिनी एकादशी वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को मोहिनी एकादशी कहा जाता है। मान्यता है कि इस दिन जो भी व्यक्ति व्रत धारण करता है उसे मोह और माया से मुक्ति मिल जाती है, साथ ही मानसिक शांति भी मिलती है और जीवन में सुख समृद्धि और सफलता की भी प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए, उनकी कृपा की प्राप्ति के लिए पूरे विधि विधान से भक्त व्रत धारण करते हैं, या फिर कई भक्त जो कि व्रत नहीं भी धारण कर पाते हैं किसी भी कारणवश, वो भी आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु के विधि विधान से पूजा करते हैं, प्रार्थना करते हैं, मंत्रों का जप करते हैं, क्योंकि ये एकादशी बहुत ही श्रेष्ठ मानी गई है। तो आज की वीडियो में आप जानेंगे कि वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी मोहिनी एकादशी कब है, एकादशी की तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, व्रत आपको कब धारण करना है और पारण का यानी कि व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त क्या होगा और इस व्रत का संपूर्ण फल हमें प्राप्त हो। जिस भी मनोकामना से हम भगवान श्री विष्णु की पूजा कर रहे हैं हमारी वो मनोकामना पूर्ण हो, इसके लिए आज विशेष क्या करना चाहिए, संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देख लीजिए। अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। यही एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो ज़रूर ही किया कीजिए। पद्म पुराण और विष्णु पुराण में मोहिनी एकादशी व्रत के महत्व के बारे में वर्णन किया गया है। कहा जाता है कि मोहिनी एकादशी का व्रत करने से भगवान विष्णु प्रसन्न हो जाते हैं और जो व्यक्ति सच्चे मन से इस व्रत को धारण करता है भगवान विष्णु उसकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। इसके अलावा शास्त्रों के अनुसार मोहिनी एकादशी का व्रत धारण करने से मोक्ष के द्वार खुल जाते हैं। पुराणों में इस प्रकार का वर्णन आता है कि भगवान विष्णु ने आज ही के दिन यानी कि वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को मोहिनी अवतार धारण किया था, इसलिए इस एकादशी को मोहिनी एकादशी कहा जाता है। स्कंद पुराण के अनुसार जब इस दिन समुद्र मंथन से अमृत प्रकट हुआ था, फिर इसके दूसरे दिन यानी कि द्वादशी तिथि को भगवान विष्णु ने उस अमृत की रक्षा के लिए मोहिनी अवतार धारण किया था। फिर त्रयोदशी तिथि को भगवान विष्णु ने सभी देवताओं को अमृत पान कराया था और इसके बाद चतुर्दशी तिथि को देव विरोधी दैत्यों का संहार किया और पूर्णिमा के दिन समस्त देवताओं को उनका साम्राज्य मिल गया था। यही कारण है कि इन पांच दिनों तक भगवान विष्णु की पूजा करने से सभी प्रकार की परेशानियां दूर हो जाती हैं। वैशाख मास के अंतिम दिन जो होते हैं, पांच दिन एकादशी से पूर्णिमा तक अगर आप स्नान दान पूजा पाठ करते हैं विधि विधान से, तो सभी प्रकार की कामनाएं पूर्ण होती हैं, समस्त प्रकार की परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाती है।
अब जैसे कि बहुत से भक्त हैं जो कि वैशाख मास का स्नान करते हैं, लेकिन कई भक्त हैं जो कि नहीं भी कर पाते हैं स्नान, उन्हें भी इन पाँच दिनों तक मतलब एकादशी से पूर्णिमा तक विधि विधान से भगवान श्री विष्णु की पूजा करनी चाहिए और वैशाख मास का स्नान भी करना चाहिए। सूर्योदय से पहले उठकर अगर आप स्नान कर लेते हैं, विधि विधान से पूजा कर लेते हैं, तो आपका वैशाख मास का स्नान माना जाता है और ये एकादशी से पूर्णिमा तक अंतिम पाँच दिन बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं। और अब जानते हैं कि साल 2024 में एकादशी कब है। देखिए, पंचांग के अनुसार वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 18 मई को सुबह ग्यारह बजकर बाईस मिनट से और समाप्त होगी अगले दिन यानी कि 19 मई 2024 को दोपहर में एक बजकर पचास मिनट पर। तो सूर्योदय कालीन तिथि के अनुसार 19 मई 2024 को एकादशी का व्रत रखा जाएगा और 18 मई को दशमी तिथि के नियम का पालन करेंगे। जैसे कि दशमी तिथि के दिन शुद्ध और सात्विक भोजन लेना चाहिए। शाम को अन्न और नमक का सेवन यानी कि सूर्योदय के बाद अन्न और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। भूमि पर शयन करना चाहिए और ब्रह्मचर्य का पूर्ण रूप से पालन करना चाहिए। फिर एकादशी को यानी कि 19 मई 2024 को प्रातःकाल जल्दी उठेंगे, उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान कर लेंगे। आज के दिन गंगा में स्नान करना, किसी पवित्र नदी में स्नान करना सर्वश्रेष्ठ होता है, लेकिन अगर ऐसा संभव न हो तो घर में भी गंगा जल मिश्रित जल से स्नान कर सकते हैं। इसके बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल देना चाहिए। फिर अपने घर के मंदिर में भगवान श्री विष्णु के सामने शुद्ध घी का दीपक जलाकर अपने व्रत का संकल्प ले लीजिए कि आज आप एकादशी का व्रत धारण कर रहे हैं। अगर आपकी कोई मनोकामना हो तो मनोकामना के साथ संकल्प लेते हैं। संकल्प के बाद आपका व्रत प्रारंभ हो जाता है। फिर विधि विधान से भगवान श्री विष्णु की पूजा कीजिए। मोहिनी एकादशी के दिन भगवान श्री विष्णु के मोहिनी अवतार की पूजा की जाती है। तो विधि विधान से भगवान श्री विष्णु की पूजा करने के बाद उनकी आरती कर लीजिए, मंत्रों का जप कीजिए। इसके बाद आपका व्रत है तो व्रत में आप फलाहार कर सकते हैं और अगर आप व्रत नहीं धारण करते हैं, सिर्फ पूजा कर रहे हैं, तो ऐसे में आप सात्विक भोजन ले सकते हैं, ठीक है, बिना लहसुन प्याज का भोजन कर सकते हैं। फिर शाम के समय संध्या काल में विधि विधान से भगवान श्री विष्णु की पूजा करेंगे, उनके सामने शुद्ध घी का दीपक जलाकर मंत्रों का जप करेंगे। रात्रि में जागरण करने का विधान है। कहा जाता है कि एकादशी की रात्रि में अगर हम जागरण करते हैं तो इससे व्रत का संपूर्ण फल हमें प्राप्त हो जाता है। तो जितना भी समय आपसे संभव हो उतने समय तक जागकर भगवान श्री विष्णु के नाम का मंत्र का स्मरण कीजिए, भजन कीर्तन कीजिए। एकादशी की रात्रि में अखंड दीपक प्रज्वलित करने से किसी भी प्रकार की आपकी कामना हो पूर्ण हो जाती है। आप व्रत करते हैं तो भी ये उपाय कर सकते हैं, व्रत नहीं करते हैं तो भी कर सकते हैं। एकादशी व्रत का पारण किया जाता है द्वादशी तिथि में। तो द्वादशी तिथि के दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान कर लीजिए। इसके बाद विधि विधान से भगवान श्री विष्णु की पूजा करने के बाद शुद्ध और सात्विक भोजन बनाकर भगवान को भोग लगा दीजिए। इसके बाद किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन कराने के बाद आप स्वयं भी भोजन कर सकते हैं। और अगर किसी ब्राह्मण को भोजन नहीं करा पाते हैं तो भोजन के निमित्त कच्ची सामग्री निकाल सकते हैं और इसके साथ ही दक्षिणा के कुछ पैसे और अपनी इच्छा के अनुसार अगर आप कुछ और भी दान करना चाहते हैं तो सारी सामग्री दान की निकालने के बाद आप स्वयं भी अपना व्रत खोल सकते हैं। अब बात करें पारण के शुभ मुहूर्त के बारे में तो देखिए, द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 19 मई को दोपहर में एक बजकर पचास मिनट पर और समाप्त होगी 20 मई को दोपहर में तीन बजकर उनसठ मिनट पर। मोहिनी एकादशी व्रत के पारण का शुभ मुहूर्त होगा 20 मई को सुबह पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से सुबह आठ बजकर बारह मिनट तक। तो दोस्तों, ये है आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपके लिए उपयोगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, अगर संभव हो तो वीडियो को शेयर भी कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।